ओम शांति। जो सही है उस तरह से सोचो। किसी की वजह से दिल शिकस्ती नहीं आती, आपकी सोच का लेवल नीचे आ रहा है क्योंकि माया का वार हो रहा है। ये जो घुटका आना, उदास होना, रोना, दिल शिकस्त होना, ये क्या है? ये सब माया का वार है। दिल खुश नहीं है, शिकस्त है, उदास है, परेशान है, ये क्या है? माया का वार। हमने कभी इस अंदाज में क्यों नहीं सोचा? हम कितनी आसानी से कह देते हैं आज ना बस बड़ी दिल शिकस्ती सी महसूस हो रही। आप अपने आप को कहो कि माया आपको बार बार थप्पड़ मार रही है, आप थोड़ा सा रूप बदलो तो आपको लगेगा कि अरे क्यों मार रही है, नहीं होना चाहिए ऐसा। और कितनी आसानी से कह देते हो दिल शिकस्ती सी आ रही है। दिल शिकस्त माना माया का वार हो रहा है, अटैक हो रहा है, माया बार बार अटैक कर रही है, आपको पछाड़ रही है, आपको गिरा रही है, आपको बार बार फीलिंग आ रही है, आप बार बार रो रहे हो, आप बार बार उदास हो रहे हो। ये क्या है? माया का वार। पुरुषार्थ करके Baba को याद करना है, खुश रहना है, मुरझाइश नहीं आनी चाहिए, दिल शिकस्ती नहीं आनी चाहिए, हर्षितपना गुम नहीं होना चाहिए। अगर ये सब कुछ हो रहा है, ये गायब हो रहे हैं, तो माया वार कर रही है। और इस बात को ऐसे लेना कि माया वार कर रही है, वो आपको हिलाएगा। लेकिन इतना कह देना कि बस आज तो ना बस परेशान से हैं, पता नहीं क्यों कोई परेशान ही करता रहता है। लेकिन आप ये कितने आराम से बोल देते परेशान है, माना Baba की दी हुई शान से आप परे हैं। Baba ने जो आपको इतना अपने दिल पर बिठाया है उससे आप उतर के माया की गोद में बैठे हैं। ऐसे भी तो विचार किया करें, समझना चाहिए ये माया का वार होता है, इसलिए पुरुषार्थ कर बाप को याद करना है। ओम शांति।